जो काम तस पंदूप नहीं कर सकती ना वो काम ठलता बल्लू कर सकता है तुम अधा काई मदद पाई जे किसी की मौत हैलो फ्रेंस एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी इंट्रेस्टिंग और सांदार हिंदी बैट सरिज के बारे में जिन्हें लोगों ने मिस कर दिया ये सारी बैट सरिज बहुत ही कमाल की है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए तो चलिए बीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इन बैट सरिज के बारे में नमबर वन रूहानियत दोस्तो एक कम्पलेट बैट सरिज बेस्ट है रोमैंटिक एंड ड्रामा एक्टिविटी के उपर बैट सरिज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो बैट सरिज की स्टोरी एक्टूरल में एक ऐसे इंसान से सुरू होती है जो कि एक लड़की से प्यार कड़ पैड़ता है लेकिन अचानक से ही उस लड़की की देथ हो जाती है और एक बार फिर से उसके लाइफ में एक लड़की एंट्री मारने की कोशिज कर दी है लेकिन लाश्ट अको लड़का उस लड़की को एसेट करने में काम्याब हो पाता है या फिर नहीं हो पाता है यही दिखाने की कोशिस की जाएगी इस कंप्लेट बैप सरीज में बैप सरीज रिलिस की गई है M.S. पिलेयर पर वैसे प्यार में कोई रूल्स नहीं होने चाहिए प्यार एक नजर में भी तो होता है पिशी मैंने ना इस डाइडिम में वो पचास बाते लिखे है जो कहती है कि हम दूने एक दुस्से के लिए बने है तोल में बैप सरीज बेस्ट है फैंटिसी मैजिकल ट्रामा एक्टिविटी के उपर बैप सरीज की स्टोरी की अगर हम बात करें तो बैप सरीज की स्टोरी बहुत ज़्यादा यूनिक है बैप सरीज की स्टोरी स्टोरी सुरू होती है एक ऐसे मैजिकल की से जिसके मदद से आप किसी भी दुनिया में जा सकते है या फिर किसी के भी दिमाग में घूच सकते है कुछ ऐसी ही fantasy journey को परजेंट करने जा रही है एक complete बैप स्रीज जो कि आपको काफी हाँ तक बहुत ज़्यादा adventurous भी लगने वाली है बैप स्रीज रिलीज की गई है Netflix पर और इसे IMDB rating देती है 10 में 7.4 की नमबर 3 पर है 16 साल बैप स्रीज की story उन्हें बहुत ज़्यादा interesting लगने वाली है जो कि historical drama देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते है बैप स्रीज की story actually में औरंग जेब के life के उपर बेस करके बनाई गई है या फिर कह सकते हैं कि कुछ हमारा ठाओं ने औरंग जेब के नाक में दम कर दिया था यही सारी चीजे दिखाने की कोशिज की जाएगी इस complete बैप स्रीज में बैप स्रीज रिलीज की गई है MX पलेएर पर देश को कई शिवाजी और कई छत्र साल की आवश्यक्ता है तब ही मिलेगा स्वाराज हमारे दुश्मन की ताकत हजार गुना जादा है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हमारा इरादा बल जाए इस बंदेल्कट की सरजमी पर इतना खून बहना चाहिए कि वह जमीन सुर्ख लाल हो जाए हाहाँ